दोस्तों जस्त अभी अभी कुछ दिर पहले Yes Bank की तरफ से काफी बड़ा merger अपडेट आ रहा है कंपनी यहाँ पे merger करने जा रही है एंड इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगो को Yes Bank और HDFC Bank के साथ में कुछ ऐसी कंपनी इसके shares के बारे में बताने जा रहा हूँ जिनोंने यहाँ पे bonus, split, dividend और साथी साथ में merger अनाउस कर दिया है मैं हूँ आरूश आप लोग देख रहे हैं फिनो मीडिया बाया आरूश आईए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं आज आते हैं बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले share की तो कंपनी का नाम है Herschel Agrotech Limited यह कंपनी का जो share है last trading session पे दुबारा से एक बारी अपने 2% के अपर सर्किट पे लॉक था और 82.51 रुपीज के उपर में close हुआ अगर इस कंपनी के official announcement की बात करें तो आप में से जादतर लोगों को पता ही होगा Herschel Agrotech ने जो है stock split announce करके रखा है 1-10 के ratio से जिसका मदलब simple है अगर आपके पास में इस company का एक share है तो वो total में 10 shares के अंदर में convert हो जाएगा चाहे फिर बेशक आपके पास में इस company के जितने मरजी shares हो आपके सभी के सभी shares यहां पे 10 गुना हो जाएगे अब finally Herschel Agrotech ने जो है split को देने की x date record date announce कर दी है जो की 14th of October यानि की 14 October की रखी गई है एक चीज का खास ध्यान रखिएगा Herschel Agrotech एक penny stock है और अब तो YouTube के उपर अपने promotions भी इन्होंने start कर दी है एक बड़ा trap हो सकता है मैं तो सीधा सा गमगा buy मत करिए avoid करिए share की तरफ देखिएगा भी मत यह personal advice आपको दे रहा हूँ कोई और नहीं बोलेगा अगले share की बात करें तो company का नाम है बजाद Steel Industries ये company का जो share है last trading session पे almost हमें flat close होता देखने को मिला to be precise 0.11% के एक चोटे से positive note पे close हुआ 3,323 रुपीज का जो है company के share का closing price था अगर इस company के official announcement की हम बात करें तो बजाद Steel Industries ने जो है यहाँ पे bonus announce कर दिया है 3 to 1 के ratio से जिसका मदलब simple है अगर आपके पास में इस company का एक share है तो यहाँ पे आपको 3 shares का bonus मिलेगा आपका जो एक share है वो 4 shares में convert हो जाएगा चाहे फिर बेशक आपके पास में इस company की जितने मरजी shares हों आपको आपके हर एक share पे 3 नए shares as a bonus दे ही दिये जाएंगे इस bonus को देने की X date record date अभी upcoming में है विकोज यह एकदम latest announcement है आप लोग चैनल को subscribe करिएगा विकोज बाद में जैसी X date record date आएगी मैं आप लगो को intimate कर दूँगा अगले share की बात करें तो company का नाम है Case Alls India Limited ये company का जो share है last trading session पे 0.3% के एक छोटे से positive note पे close हुआ और 1018 रोपीस का जो है company के share का closing price था अगर इस company के official announcement की हम बात करें उससे पहले एक बड़ी update आपको दे देता हूँ अगर आप लोग चाहें तो मेरा 100% free वाला telegram channel जरूर से join कर सकते हैं इसी वीडियो के description पे आपको link मिल जाएगा यहाँ पे मैं आपको regular basis पे cash के उपर में stocks पे buying recommendation शेयर करता हूँ short term के लिए scalping setup और mid term के लिए swing trading setup प्रोवाइट करता हूँ देखिए आपके लिए काफी ज़दा beneficial रहेगा और इसकी guarantee मैं लेने को तयार हूँ अगर join नहीं भी करना एक बरी description में दिया है link है उसके उपर जाके check out जरूर से करिएगा I hope आपको पसंद आएगा अगर हम बात करें case alls इंडिया के official announcement की तो इस company ने जो बोर्ड meeting organize कर दी है 18th of October को और इस बोर्ड meeting का जो purpose है वो dividend को लेकर के रहने वला है और already company ने dividend को देने की X date, record date, advance में अनाउंस कर दी है जो कि 28th of October यानि 28th of October की रखी गई है तो 18 October के दिन company जो भी dividend अनाउंस करती है अगर उसका benefit आप लगो को चाहिए हुआ तो आपको इस company के share को उसकी X date यानि 28th of October से पहले पहले purchase कर लेना होगा अगले share की बात करें तो company का नाम है JTL Industries Limited ये company का जो share है last trading session पे हमें 6.5% से जाधा correct होता देखने को मिला और 222 रुपीज पे close हुआ अगर इस company के official announcement की हम बात करें तो JTL Industries ने यहाँ पे stock split announce कर दिया है 1-2-2 के ratio से जिसका मदलब simple है अगर आपके पास में इस company का एक share है तो वो 2 shares में convert हो जाएगा चाहिए फिर बेशक आपके पास में इस company के जितने मर्जी shares हो वो सभी के सभी यहाँ पे double हो जाएंगे यह announcement भी एकदम latest है इसको देने की X date record date अभी upcoming में है आप लोग जो है चैनल को subscribe करिएगा बाद में जैसी X date record date आएगी मैं आपको intimate कर दूँगा अगले share की बात करें तो company का नाम है Blue Cloud Soft Tech Solutions Limited last trading session पे company का जो share है हमें 5% की गिरावट करता देखने को मिला 162 रुपीज पे close हुआ अगर इस company के official announcement की हम बात करें तो Blue Cloud Soft Tech Solutions ने जोब है dividend announce कर दिया है 0.02 रुपीज का आप लोगों को आपके हर एक share पे केवल और केवल 2 पैसे सिरफ 2 पैसे का ही dividend दिया जाएगा actual में dividend value बहुत बहुत जादा बेकार है एकदम घटी आए तो avoid करिएगा बागी इसको देने की x date record date सामने आ चुकी है जो की 11th of October यानि की 11 October की रखी गई है अगले share की बात करें तो company का नाम है Yes Bank Limited Yes Bank का जो share है last trading session पे हमें 1% की तेजी दिखाता देखने को मिला और 22.09 रुपीज पे close गुआ अब Yes Bank की तरफ से काफी बड़ी merger अपडेट निकल कर किया रही है basically directly एक merger नहीं है बट हमें आपको detail में समझाता हूँ क्या है MUFG यानि की Mitsubishi UFJ Financial Group एक काफी जाना माना banking group है और world का second largest bank holding company है और Japan का one of the topmost bank है कहीं ना कहीं ये जो है Yes Bank के अंदर एक majority stake acquire करने वाले थे बट इन्होंने फिर मना कर दिया था अभी दुबारा से ये banking group वापस से race में आ चुका है और Yes Bank का majority stake acquire करना चाता है और इन्होंने अपनी initial bid भी submit कर दिये Yes Bank का 51% का stake acquire करने के लिए अब इनको अगर 51% का stake मिल जाता है तो ये Yes Bank को पूरा control कर पाएंगे जिस तरीके से चाहें उस तरीके से चला पाएंगे आपकी जानकारी के लिए बता दूँ Yes Bank जो है इंडिया का 6th largest private bank है assets के हिसाब से अगर आप देखें और ये जो MUFG group है यानि कि Mitsubishi UFJ financial group ये group ने पहले भी एक proposal इंडिया के अंदर में रखा था जिसके अंदर ये लोग जो है HDB financial जो की HDFC बैंक की एक finance arm है इसके अंदर में 2 billion dollars invest करना चारे थे बट वो जो है reject हो गया था HDFC के board के द्वारा ऑगस्ट में बट उसके बाद अब finally इन्होंने अपना interest दिखाया है ये इस bank के अंदर 51% का stake acquire करने के लिए आपकी जानकारी के लिए बता दूँ current market value के हिसाब से कर अब देखेंगे ये इस bank का जो 51% का stake है वो 68,000 करोर रुपीज से जादा की worth रखता है और कहीं न कहीं ये इंडिया का largest banking sector M&A है तो कहीं न कहीं जरूर से आपको इस deal के उपर नजर बना के रखनी चाहिए वैसे तो भी deal काफी जल्दो इसके chances काफी कम है बढ़ हाँ अगर ये deal हो जाती है और ये जपान के बड़े banking group को yes bank का controlling stake यानि की 51% का stake मिल जाता है तो actual में yes bank की दिन बदलते आपको नजर आएंगे क्योंकि अगर कोई भी और private bank यहाँ पर एंटर करेगा उसका main focus क्या रहेगा कम से कम time के अंदर yes bank को जादा से जादा profitable करना तागी company की valuation जादा बड़े और जिसने acquire कर रहा है उसको भी कुछ value यहाँ से derive हो तो actual में yes bank के लिए काफी अच्छी चीज होगी लेगन आपको wait करना है एक बर ये deal final हो जाती है उसके बाद में yes bank के अंदर आप अपनी entry बना सकते हैं उससे पहले अगर ये deal दुबारा से cancel होती है yes bank के share पे और गिरावट हमें देखने को मिल सकती है इस चीज का भी आपने जरूर से ध्यान रखना है तो जरूर से yes bank से जोड़ी जो भी updates आती हैं उन सब पे आपकी नजर बना के रखिये और चाहें तो yes bank के share को भी आपके watch list के अंदर में add कर सकते हैं अब आज आते हैं बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले and last update की तो company का नाम है HDFC Bank Limited HDFC Bank का जो share है last trading session पे लगबग हमें 1-5% की गिरावट करता देखने को मिला 1661 रुपीज पे close हुआ अब HDFC Bank की तरफ से काफी बड़ी और एक positive update निकल करके आ रही है basically अब सभी को पता है HDFC Bank का जो share है last कुछ सालों से अपने investors की patience को test कर रहा है कोई बड़ा momentum हमें देखने को नहीं मिल रहा है but finally एक काफी बड़ी update आ रही है हो सकता है आने वाले कुछ हफतों के अंदर में HDFC Bank के share के अंदर में 1.8 billion dollars का inflow आता देखने को मिले क्योंकि जो global index service provider है MSCI यह यहाँ पे HDFC Bank के अंदर में अपना weightage increase करने का decision बना रहे है और अगर actual में ऐसा होता है MSCI अपना weightage increase करता है HDFC Bank में तो लगबग 1.8 billion dollars का investment यहाँ पे करा जाएगा और यहाँ पे कही ना कहीं आप देखेंगे FIIs और भी जादा अपना headroom यहाँ पे बना लेंगे और 20% से जादा safely अपने आपको remain करेंगे कही ना कहीं हो सकता है यह जो weightage है November तक आते आते हैं हमें increase होती देखने को मिले और अगर यह decision अभी बन जाता है definitely November के अंदर 1.8 billion dollars approximately inflow जो है हमें HDFC Bank के अंदर आता देखने को मिलेगा और यह चीज़ को खुद Novama ने और साथी साथ में और research institutions ने confirm किया है तो जरूर से HDFC Bank के share पे नजर बना के रखिए हो सकते हैं आने वाले कुछ महीनों के अंदर एक बड़ा breakout हमें देखने को मिले तो HDFC के share को जरूर से आपके watch list के अंदर मैड करिएगा और regular basis पे जो भी updates आ रहे हैं उन सभी को follow up करिएगा बागी yes bank हो गया HDFC bank हो गया इन दोनों के अलावा आपको जिस भी company के share को purchase करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके announcement का benefit मिल पाए तो उस particular share को आपको उसकी x date से पहले पहले purchase कर लेना होगा बागी इस वीडियो के अंदर में इतना ही रखेंगे यही कुछ companies के shares थे जिनकी तरफ से बड़ी updates आ रही थी specifically जिन्नोंने आपे bonus, split और dividend announce किया था अब अगर आपको वीडियो अची लगी हो वीडियो को लाइक कर दीजेगा चैनल को भी subscribe करिएगा ऐसे और वीडियो स्टीए तो definitely stay tuned